नमस्ते दोस्तों, आप सभी को मेरे चैनल पे स्वागत करते हैं। दोस्तों, आज के टॉपिक में हम आपको Microsoft Excel में lumpsum calculator कैसे बनाते हैं, इसका पूरा प्रोसेस स्टेप बाय स्टेप दिखाएंगे। तो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। तो चलिए प्रोसेस को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पे देखिए मैंने एक टेबल को डिज़ाइन किया है, जहाँ पे मैंने लिया है टोटल इन्वेस्टमेंट, यहाँ पे हमने लिया है एक लाख रुपए। एक्सपेक्टेड रिटर्न रेट हमने यहाँ पे लिया है ट्वेल्व परसेंट, टाइम पीरियड दस साल, टोटल अमाउंट यहाँ पे हम टोटल अमाउंट को कैलकुलेट करेंगे और नीचे यहाँ पे एस्टिमेटेड रिटर्न्स, यहाँ पे हम एस्टिमेटेड रिटर्न अमाउंट को भी कैलकुलेट करके निकालेंगे। दोस्तों यहाँ पे इन तीनों के ऊपर बेस करके हम आपको सबसे पहले टोटल अमाउंट को कैलकुलेट करके दिखाएंगे। तो इसके लिए आपको फॉर्मूला में लिखना होगा equal F V, first bracket को ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद सबसे पहले आपको यहाँ पे देना होगा रेट। तो रेट में आपको यहाँ पे एक्सपेक्टेड रिटर्न रेट के इस सेल को सिलेक्ट कर देना है। फिर आपको देना होगा कॉमा, कॉमा देने के बाद आपको यहाँ पे देना है एन पी ई आर, यहाँ पे आपको टाइम पीरियड के इस सेल को सिलेक्ट कर देना है। फिर आपको यहाँ पे देना है कॉमा, कॉमा देने के बाद आपको यहाँ पे देना होगा पी एम टी। तो पी एम टी में हम यहाँ पे लिखेंगे ज़ीरो, क्योंकि हमारा पी एम टी का कुछ अमाउंट यहाँ पे नहीं है। फिर आपको देना होगा कॉमा, कॉमा देने के बाद आपको यहाँ पे देना होगा एक माइनस साइन और उसके बाद आपको यहाँ पे टोटल इन्वेस्टेड अमाउंट का जो सेल है इसको आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर देना है। सिलेक्ट करने के बाद ब्रैकेट को क्लोज करेंगे और एक बार एंटर प्रेस करना है। एंटर प्रेस करने के साथ ही यहाँ पे देखिए टोटल अमाउंट कैलकुलेट हो चुका है। अब हम दोस्तों यहाँ पे एस्टिमेटेड रिटर्न्स को कैलकुलेट करके दिखाएंगे। तो इसके लिए आपको टोटल अमाउंट से इन्वेस्टेड अमाउंट को माइनस करना है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे इक्वल, इक्वल देने के बाद आपको यहाँ पे टोटल अमाउंट के इस सेल को सिलेक्ट कर देना है। फिर आपको देना होगा माइनस साइन और टोटल इन्वेस्टेड अमाउंट के इस सेल को सिलेक्ट कर देना है। जस्ट एक बार एंटर प्रेस करना है। एंटर प्रेस करने के साथ ही यहाँ पे देखिए एस्टिमेटेड रिटर्न्स यहाँ पे कैलकुलेट हो चुका है। तो दोस्तों ये हो गया हमारा कैलकुलेशन। अब हम यहाँ पे इन दोनों को सिलेक्ट करेंगे, सिलेक्ट करके इनके अलाइनमेंट को सेंटर करेंगे। तो इसके लिए आपको जाना होगा होम टैब में और यहाँ से सेंटर अलाइनमेंट में जाके क्लिक करना है। क्लिक करने के साथ ही यहाँ पे देखिए इनका अलाइनमेंट सेंटर हो चुका है। अब दोस्तों जब भी आप यहाँ पे total invested amount, expected return rate and time period किसी को भी चेंज करेंगे तो ऑटोमेटिकली टेबल में सारा कैलकुलेशन हो जाएगा। तो मैं यहाँ पे टोटल इन्वेस्टेड अमाउंट को चेंज करके करूँगा ढाई लाख। जस्ट एक बार एंटर प्रेस करना है। एंटर प्रेस करने के साथ ही यहाँ पे देखिए total amount and estimated returns सारा यहाँ पे कैलकुलेट हो चुका है। अब मैं यहाँ पे एक्सपेक्टेड रिटर्न रेट इसको मैं करूँगा इलेवन परसेंट। तो ऑटोमेटिकली देखिए यहाँ पे total amount and estimated returns calculate हो चुका है। अब हम यहाँ पे टाइम पीरियड को चेंज करेंगे और एक बार एंटर प्रेस करना है। तो यहाँ पे देखिए automatically total amount and estimated returns calculate हो चुका है।
तो दोस्तों ये था सिंपल प्रोसेस जिसको यूज़ करके आप इजीली Microsoft Excel में lumpsum calculator बना सकते हो। वीडियो अगर पसंद आया तो लाइक कर दीजिएगा। Thank you for watching the video. Please keep your support.